Hello guys, good morning to all. My name is Shivam Tyagi. Welcome to Study Funda. So here is the complete newspaper analysis of 7 to 8 June 2021. Let's start the session. ये हमारा नया कोर्स लॉन्च हो चुका है आर एम 2021। ये कंप्लीट कोर्स है फॉर CAPF। इसमें पेपर वन, पेपर टू सब कुछ हमने इंक्लूड कर दिया, इवन टेस्ट सीरीज सब कुछ है। तो जो भी बच्चा चाहे इसमें इनरोल हो सकता है, अपनी श्रद्धा वाली बात है, जिसको अच्छा लगे हो सकता है, जिसको ना लगे वो ना हो। मेरा कूपन कोड याद रखिएगा शिवम टेन, इससे आपको थोड़ा डिस्काउंट मिल जाएगा, तो आप इसका भरपूर यूज़ कर सकते हैं। और ये तो कंप्लीट कोर्स है, और किसी को अगर सेपरेट भी चाहिए, जैसे हमने पेपर वन की टेस्ट सीरीज बहुत सस्ती कर दी है ताकि सब बच्चों को, मतलब टेस्ट सीरीज तो हर किसी को लेनी है जो भी तैयारी कर रहा है, इसलिए हमने इसकी कोई फीस नहीं रखी है। मतलब इतनी नॉमिनल फीस है कि वो आप पंद्रह से बीस टेस्ट हैं उसके अंदर, और बहुत नॉमिनल फीस है, शायद चार सौ या पाँच सौ रुपये मेरे को इतना, शायद पाँच सौ ही रुपये मेरे को जितना याद है, बहुत नॉमिनल फीस है। तो हर कोई बच्चा जो भी तैयारी कर रहा है, पर CAPF भली कर रहा हो, भली वो cds कर रहा हो, भली वो afcat कर रहा हो, कुछ भी कर रहा है, तो इस, इसमें ज़रूर इनरोल हो जो पेपर वन की टेस्ट सीरीज है, और जो स्पेशली पेपर टू की टेस्ट सीरीज उन बच्चों के लिए CAPF में, और जिनको केवल हमारे नोट्स चाहिए तो वो भी ले सकता है, नोट्स भी अवेलेबल है, ठीक है। और किसी को इंक्वायरी करनी है इस नंबर पर कर सकता है, मेरा कूपन कोड है शिवम टेन, तो आप इसको पढ़ सकते हैं, ठीक। और कैसी भी जानकारी हो तो आप भेज कर हमें से पूछेगा, हम आपको बताएंगे। आगे चलते हैं, मेरे को भी डीएम कर सकते हैं। Punjab, Tamil Nadu and Kerala top education index ranking, तो ये जो निकली है एजुकेशन मिनिस्ट्री ने निकाला है, बस ये थोड़ा सा डिफरेंस है। एजुकेशन मिनिस्ट्री ज़्यादा रिपोर्ट निकालता नहीं है, एजुकेशन मिनिस्ट्री की परफॉर्मेंस ग्रेड इंडेक्स बोलते हैं, पीजीआई बोलते हैं इसको, पीजीआई स्कोर बोला जाता है वैसे, पीजीआई स्कोर जो स्कोर करती हैं, तो सबसे ज़्यादा पीजीआई स्कोर करा है वो तीन ने करा है, याद रखेंगे, पंजाब, पंजाब, तमिलनाडु और केरला, इन तीनों ने नब्बे परसेंट से ज़्यादा स्कोर करा है। हमेशा आप सबको ये तो पता है कि केरला ही हमेशा ज़्यादा स्कोर करता है, लेकिन पंजाब और तमिलनाडु एक एक्सेप्शन हो गया यहाँ पे, जिन्होंने एजुकेशन के मामले में नब्बे परसेंट से ज़्यादा स्कोर करा है। और जो गुजरात, जो गुजरात जो सेकंड नंबर पे आता था, पहले वो सेकंड नंबर पे आता था, अब वो एट्थ नंबर पे आने लगा है, जो रिसेंटली जो रिपोर्ट आई है। तो याद रखेंगे, बस इन तीन का नाम रखेंगे जो पीजीआई में सबसे आगे है। पीजीआई निकालता कौन है, तो एजुकेशन मिनिस्ट्री निकालती है। दो चीज़ याद रखनी है, एक तो एजुकेशन मिनिस्ट्री निकालता है और सबसे ज़्यादा स्कोर किसने करा वो निकालता है। भाई देखिए, एक होता है ना कि जो, अ, स्टेट या जो, अ, स्टेट और जो होती हैं वो कम जो होती हैं, जिन पे ऑलरेडी बहुत कम, जैसे मान के चलिए इंडिया है, इंडिया का मैं एग्जांपल लेता हूँ फिर आपको स्टेट का समझाऊंगा। इंडिया की जीडीपी मान के चलिए बहुत कम हुआ करती थी, या इंडिया की बहुत कम होती थी, ले जैसे ही अब छोटा सा भी असर होगा इंडिया की जीडीपी पे तो ये बहुत इंक्रीज ड्रास्टिक दिखता है कि बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो रही है। तो इंडिया, लोगों को क्या लगता है कि इंडिया की जीडीपी तो बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। यही केस स्टेट के साथ हुआ। पंजाब और हरियाणा में एजुकेशन का स्तर इतना अच्छा नहीं था, लेकिन अब अगर इनमें थोड़ा सा भी चेंज होता है तो ये लगता है कि बहुत ज़्यादा चेंज हो गया। वही ये हुआ है कि ये नाइन्टी परसेंट शो कर रहा है जहाँ तक मुझे लग रहा है। बस आपको जो याद रखना है, डिटेल में नहीं जानना, बस पंजाब, तमिलनाडु और केरला, इन तीनों को याद रखना है। नब्बे परसेंट से ज़्यादा पीजीआई निकालता कौन है, ये है। बस आगे चलते हैं।
Government keen on implementing labour codes. तो लेबर कोड्स के लिए गवर्नमेंट तैयार है। अभी लेबर के लिए बहुत सारे हमारे यहाँ एक्ट होते थे कम से कम, और उनमें क्या होता था, बहुत ज़्यादा एक दूसरे से मिलते जुलते रहते थे। तो गवर्नमेंट ने क्या करा कि इतने सारे लॉज के चक्कर में उन्होंने चार कोड बना दिए, फोर कोड्स बना दिए, जिनके अंदर इन्होंने कंसोलिडेटेड कर दिया करीबन 44 सेंट्रल लॉज को। 44 सेंट्रल लॉज को मिला के इन्होंने चार कोड बनाए। तो आपको एक तो 44 याद रखना है, पुराने कितने थे, चार कौन से हैं ये, और लेबर। हाँ, एक सवाल ये भी बनता है कि लेबर किस लिस्ट का पार्ट है, तो लेबर जो है कंकरेंट लिस्ट का पार्ट है। कंकरेंट लिस्ट मतलब इस पे सेंटर भी लॉ बना सकता है, स्टेट भी लॉ बना सकता है, दोनों मिलके लॉ बना सकते हैं। कंकरेंट लिस्ट किसमें सब सेवन शेड्यूल का पार्ट है। शेड्यूल तो आपको याद है ना, सेवन शेड्यूल का पार्ट है जो लिस्ट है तीनों। तो ये आपको हो गई। अब मैं कोड्स बता देता हूँ, चार तरीके के जो कोड्स हैं वो क्या क्या है। एक तो वेज कोड है, लेबर वेज कोड बोलते हैं इसे, ये पार भी हो चुका है, 2019 में आया था ये वाला, ये हो गया है। ये कोड ऑन इंडस्ट्रियल रिलेशन है 2020 के, कोड ऑन सोशल सिक्योरिटी ये भी 2020 का है। अभी तक ये इंप्लीमेंट मतलब लागू हो चुका है, ये तीन नहीं हो पाए। इंडस्ट्रियल सेफ्टी एंड वेलफेयर, इसमें ऑक्यूपेशनल हेल्थ भी आता है, इसी में ऑक्यूपेशनल हेल्थ आता है, ये भी 2020 का है। तो चार कोड है, बस आपको एक कोड याद रखना है, चार कोड, और इससे ज़्यादा याद करने की कोई जरूरत नहीं कि कौन कौन से। रफ रफ याद करिए, एक वेज के लिए, एक सोशल सिक्योरिटी के लिए, एक इंडस्ट्रियल रिलेशन के लिए, एक उनकी हेल्थ से रिलेटेड है। ऐसे चार कोड है, बस ऐसे याद रखना और कुछ नहीं। आगे चलते हैं। Ahead of summit with Putin, Biden backs European allies. तो पहले सबमिट करने से पहले पुतिन साहब से जो जो बिडेन है, यूएस और रशिया मिलने वाले हैं, तो बिडेन ने क्या करा, यूरोपियन एलाई से मिला। ये सब हमारे किसी काम का नहीं है, अपने काम का एक इसमें वर्ड वर्ड है जो यहाँ लिखा है, new start arms reduction treaty proof has desire to reduce tension. इस ट्रीटी के बारे में अभी हम पढ़ेंगे, मैं आगे आपको डिटेल में बताऊंगा ये ट्रीटी क्या है क्या है, याद रखेंगे। Sri Lanka recovers black box from ship. तो जो अब मैंने आपको बताया था ना, श्रीलंका में एक शिप में आग लग गई थी जिसकी वजह से मरीन पॉल्यूशन हुआ था, उस शिप का नाम था ब्लैक पर्ल। ब्लैक पर्ल किसका है? जैक स्पैरो की <laughs> जो जहाज है उसका नाम है ब्लैक पर्ल। ब्लैक पर्ल जिन्होंने भी पायरेट्स ऑफ कैरेबियन देखी है उसको पता होगा ब्लैक पर्ल किसका नाम है। तो ये जो डूबा है जहाज जो श्रीलंका में, इसका नाम भी पर्ल है। तो इसका ब्लैक बॉक्स मिल गया। ब्लैक बॉक्स दोनों में होता है, ब्लैक बॉक्स जो एयरप्लेन होता है उसमें भी होता है, शिप में भी होता है। तो इसमें क्या होता है, सारा डेटा इकट्ठा होता है। जब भी किसी का एक्सीडेंट होता है ब्लैक बॉक्स चेक किया जाता है कि उसमें फॉल्ट क्या था। तो बस आपको इस शिप का नाम याद रखना और कुछ नहीं। अब मैं थोड़ा ये ट्रीटीज व्रीटीज बता रहा हूँ। देखिए, रशिया और यूएस पहले दोनों हेजेमनी स्टैब्लिश करते थे, दोनों की इक्वल पावर थी, तो दोनों ने बहुत ज़्यादा ट्रीटी साइन करी थी। INF treaty, start one treaty, SALT treaty, ये न्यू स्टार्ट ट्रीटी जिसकी हम बात कर रहे हैं। तो आईएनएफ ट्रीटी भी वही मैं बताऊंगा, ये इंटरमीडिएट न्यूक्लियर फोर्स ट्रीटी है, इसमें न्यूक्लियर को कम करने की बात की गई है। जो न्यू स्टार्ट ट्रीटी है इसमें केवल आर्म्स रिडक्शन की बात की गई है। बस आपको एक ये वर्ड याद रखना है। इससे निकलने की बात हो रही है दोनों की, क्योंकि 2021 में ये जो ट्रीटी है एक्सपायर हो जाएगी। तो सब लोग ये समझ रहे हैं कि यूएस और रशिया दोनों इस ट्रीटी को छोड़ देंगे। ऑलरेडी जो यूएस और रशिया वो ओपन स्काई ट्रीटी से तो बाहर हो चुके हैं। एक ओपन स्काई ट्रीटी भी थी कि कोई भी ये यूएस रशिया एक दूसरे की कंट्री में स्काई के मतलब अपने स्काई वाले एरोप्लेन भेज सकते हैं जो अनआर्म्ड हो, अनआर्म्ड स्काई एरोप्लेन भेज सकते हैं ताकि वो सर्विलियंस कर सकें एक दूसरे की कंट्री में। ये लिखा गया था ओपन स्काई ट्रीटी में, ये रशिया और यूएस की थी, इनसे भी दोनों कंट्री बाहर निकल चुके हैं। वही अब लग रहा है कि new start treaty, new start treaty में बोला गया आर्म्स रिडक्शन के बारे में, तो अब ये लग रहा है जैसे ये ओपन स्काई ट्रीटी से बाहर निकल गए ऐसे ही न्यू स्टार्ट ट्रीटी से बाहर निकल सकते हैं। तो बस आर्म्स रिडक्शन याद रखना है और ओपन स्काई ट्रीटी याद रख सकते हैं। वैसे ओपन स्काई ट्रीटी बहुत न्यूज़ में है तो मैं अच्छे से समझाऊंगा अभी। आईएनएफ ट्रीटी के बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं। तो आईएनएफ क्या है, intermediate range nuclear force treaty. इसमें यह हुआ था कि दोनों जो हैं वो एलिमिनेट करेंगे। एलिमिनेट क्या करेंगे, medium and shorter range missile. इसमें केवल शॉर्टर लिख रहा है लेकिन इसमें मीडियम भी था, medium and shorter range missile दोनों। इंटरमीडिएट जो इससे 500 से 5500 किलोमीटर के जितने भी मिसाइल हैं उनको कम करेंगे। इसमें तो एलिमिनेट लिख दिया लेकिन कम करने की बात हुई थी आईएनएफ ट्रीटी में। बस इससे ज्यादा और कुछ जानने की जरूरत नहीं। किस किस के बीच की बातें हैं, सब यूएस और रशिया के बीच की है। भले आईएनएफ ट्रीटी हो, आईएनएफ ट्रीटी भी इसी की है, ओपन स्काई ट्रीटी भी इसी की है, और एक और है अपनी स्टार्ट ट्रीटी, स्टार्ट ट्रीटी। ये सारी ट्रीटी जो है वो यूएस और रशिया के बीच की है। बस आगे चलते हैं। फेयर विंड गुड मानसून आने वाला है। मुंबई में तो आप सबको पता है कि पड़ ही रहा है, तो सब जगह आएगा इस बार, अच्छे मानसून की संभावना है। तो आज आप जाके बस अपना मानसून वाला चैप्टर रिवीजन कीजिएगा। इस न्यूज़ में पढ़ाने लायक कुछ नहीं है, लेकिन बस ये न्यूज़ आया था ताकि आप अपना स्टैटिक पोर्शन को रिवाइज कर सकें। ज्योग्राफी में अच्छे से दे रखा है और सर भी क्लासेस ले रहे हैं तो आप उसको पढ़ सकते हैं। तो इसमें हमारे यहाँ आने वाला एक इसमें जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो डायपोल के बारे में बोला गया है। There are also negative Indian Ocean dipole conditions over the Indian Ocean during the monsoon season, meaning warmer water and greater precipitation in the eastern Indian Ocean. ये नेगेटिव आईओडी क्या होता है? दो तरीके के आईओडी होते हैं। एक तो नेगेटिव आईओडी जो अफेक्ट करता है मानसून को, तो नेगेटिव आईओडी में कुछ नहीं होता है। जैसे ये हमारा इंडिया है तो ये हमारा वेस्टर्न ओशियन हो गया और ये हमारा ईस्टर्न ओशियन हो गया। ईस्ट साइड पे तो ईस्ट और वेस्ट साइड पे वेस्ट। तो नेगेटिव आईओडी में क्या होता है, जो हमारा ईस्ट साइड का जो ओशियन है वो ज्यादा गर्म हो जाता है, ज्यादा गर्म हो जाता है और यहाँ ज्यादा प्रेसिपिटेशन होने लगती है। और ये जो होता है इससे ज्यादा थोड़ा कोल्ड होता है। तो आपको पता है जो वर्म होगा वह हमारा हाई प्रेशर बन जाएगा, फिर हाई प्रेशर से लो प्रेशर हमारी ऐसे विंड फ्लो करती है, जबकि मानसून हमारा ऐसे आ रहा होता है, तो ये अफेक्ट करता है थोड़ा थोड़ा। लेकिन कभी कभी मतलब इसमें आईओडी का बहुत ज्यादा रोल होता है मानसून में। आपको एक चीज ये याद रखनी है। आईओडी से ऑलरेडी सिविल सर्विस में सवाल पूछ चुका है, आपके में नहीं आया तो देखिए पूछा जा सकता है। बस आपको याद रखना है आईओडी क्या होता है, Indian Ocean dipole. Indian Ocean dipole में केवल जो हमारे सी होते हैं, जो ये हमारे ओशियन होते हैं दोनों वेस्ट और ईस्ट साइड के, ये वार्म और कोल्ड हो जाते हैं। अगर पॉजिटिव होगा तो ये वाला ज्यादा गर्म हो जाएगा, ये ठंडा हो जाएगा, और नेगेटिव होगा तो ये वार्म हो जाएगा और ये कोल्ड हो जाएगा। बस यही होता है, warm and cold of eastern and western side of Indian Ocean is called as dipole. तो ये डायपोल होते हैं। आगे चलते हैं, बेलरिजियंस एंड पुशबैक। तो इसमें बस क्वाड की बात की गई है, अपने को बस क्वाड याद है। ऑलरेडी cds में पूछा जा चुका है 2020 के पेपर में क्वाड, आपके में पूछा जा सकता है। क्वाड में कौन कौन है, तो सबसे पहले इंडिया है, जापान है, यूएस है, ऑस्ट्रेलिया है। बस आपको चार कंट्री का नाम याद रखना है, न्यूज नॉट दैट इंपॉर्टेंट.
Supreme Court surge to stop illegal adoption, ये मैं रोज बता रहा हूँ, सुप्रीम कोर्ट मना कर रहा है कि इलीगल अडॉप्शन जो हो रहा है उसको ना करने दें। इस पे किसके ऊपर दारमदार है, किसको इंटरवीन करने की जरूरत है, तो NCPCR, National Commission for Protection of Child Right Act. ये एक, ये एनसीपीसीआर बनी किससे है, तो एनसीपीसीआर का ही एक्ट है, NCPCR act, child adoption act बोलते हैं। तो National Commission of Protection of Child Right, इसको बोला गया कि आप देखिए किसी बच्चे का इलीगल अडॉप्शन ना हो। और जो जुवेनाइल जस्टिस एक्ट है, एक हमारा जुवेनाइल जस्टिस एक्ट है 2015 का, इसके अंदर सारे रूल्स लिखे हुए हैं कैसे किस बच्चे को अडॉप्ट करना है नहीं करना है, इसको फॉलो किया जाए। यही लिखा है देखिए, वॉयलेट्स जेजे एक्ट। जेजे एक्ट का मतलब क्या है, जुवेनाइल जस्टिस एक्ट को जो एक वॉयलेट कर रहे हैं उनके ऊपर कार्रवाई की जाए। तो आपको याद रखना है जुवेनाइल जस्टिस एक्ट 2015 का है, इसमें जो भी बच्चे हैं उनके अडॉप्शन, कैसे उनकी कंडीशन होनी चाहिए, कैसे केयर होनी चाहिए, सब कुछ लिखा हुआ है। एक चीज ये हो गई, एक चीज एनसीपीसीआर हो गई, और जो तीसरा है वो है कारा। इसको नहीं भूलेंगे, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। किस मिनिस्ट्री के अंदर आता है, Ministry of Women and Child Development के अंदर आता है कारा। कारा का है सेंट्रल अडॉप्शन रिसोर्स अथॉरिटी। जब भी हमारा इंट्रा कंट्री, मतलब इंट्रा कंट्री का मतलब क्या होता है, कंट्री के अंदर ही, या इन कंट्री, इंटर कंट्री और इंट्रा कंट्री। इंटर होता है विद इन कंट्री और इंट्रा होता है आउटसाइड कंट्री। जब भी विद इन कंट्री या आउटसाइड कंट्री हमें बच्चे को अडॉप्ट कराना होता है तो उसमें कारा का रोल आता है, सेंट्रल अडॉप्शन रिसोर्स अथॉरिटी का रोल आता है। और एक जो इंटरनेशनल कन्वेंशन है चाइल्ड अडॉप्शन के लिए, उसको भी याद रख सकते हैं, तो उसको बोलते हैं हेग कन्वेंशन। हेग कन्वेंशन ये भी पूछा जाता है कि हेग कन्वेंशन किससे रिलेटेड है, तो इंटरनेशनल कन्वेंशन है फॉर चाइल्ड अडॉप्शन, आपको ये याद रखना, ठीक। और इसमें कुछ नहीं पूछा जाएगा। आगे चलते हैं। China host Asian foreign minister, China ने होस्ट करा एशियन फॉरेन मिनिस्टर्स को, क्योंकि हमारी ब्रिक्स समिट हुई है, तो चाइना कह रहा है कि उसके बाद वो ब्रिक्स को तो उन्होंने छोड़ दिया, वो एशियन के पे आ गया, एशियन कंट्री को अब वो होस्ट करने के बोल रहा है। तो अपने काम का बस यही है कि एशियन कंट्री में कौन-कौन आता है एशियन कंट्री में। तो एशियन कंट्री में मैंने यहाँ लिख दिया है 10 कंट्री आते हैं। एक सवाल ये बनता है कि, अ, इंडिया क्या इसका पार्ट है एशिया का? नहीं, इंडिया ये जो है वो एशिया का पार्ट नहीं है, एशियन कंट्री का पार्ट नहीं है। तो एक सवाल यही है। चाइना है, चाइना भी नहीं है। ये इंडिया चाइना ये सब आरसीईपी के पार्ट हैं, जो एशियन के अंदर ही एक ग्रुपिंग है, एशियन के अंदर ही एक ग्रुपिंग है RCEP, regional comprehensive economic partnership. मतलब ये लोग पार्टनर तो हैं लेकिन मेंबर नहीं है, मेंबर नहीं है। इंडिया चाइना कोई भी मेंबर नहीं है। और रिसेंटली जो इंडिया है वो तो आरसीईपी से ही बाहर आ गया है, ठीक है। इंडिया जो है वो ना आरसीईपी का पार्ट है ना एशियन का पार्ट है, वो किसी का पार्ट नहीं है, एकदम एशिया से बाहर हो गया। इनके कुछ इशू हो गए थे इंडिया वालों के, क्योंकि हम जो है हम सर्विसेज में ज़्यादा तेज हैं, हमारे यहाँ सर्विसेज की सप्लाई अच्छी है, गुड्स की सप्लाई अच्छी नहीं है, तो इसलिए हमारे बीच में क्लैश हो गया था और इंडिया ने इससे बाहर आने का फैसला कर लिया। ठीक, आगे चलते हैं। ये तो आप देख सकते हैं कौन कौन सी कंट्री है।
ये हमारा मॉडर्न हिस्ट्री का पार्ट चल रहा है। अभी तक हम जो पढ़ चुके थे उसके हम आगे ही कंप्लीट करेंगे। हम खिलाफत मूवमेंट तक हम पढ़ चुके हैं, हमने पूरा रोवल एक्ट देखा था, उसके बाद हमने जलियांवाला बाग मैसेकरे देख लिया था, उसके बाद हम खिलाफत पे आ गए थे। उसके बाद जो बागडोर थी आपको पता है खिलाफत में इलाहाबाद में, इलाहाबाद में सारी बागडोर जो है गांधी जी के हाथों दे दी थी कि गांधी जी आप संभालिए। फिर गांधी जी नए चीज के साथ आए जो वो बोला गया नॉन कॉपरेशन मूवमेंट। कब आया था? 1920 में आया था। वेरी इंपॉर्टेंट, इससे सवाल होता है, 100% इससे सवाल होता है, तो ध्यान से पढ़िएगा। सारे पॉइंट मैंने एक जगह लिख दिए हैं, भली वो, अ, स्पेक्ट्रम से हो, भली वो आपके बिपिन चंद्रा से हो, सारे पॉइंट यहाँ पे एक जगह कंसोलिडेटेड है। सबसे पहले फर्स्ट अगस्त को हुआ हमारा ऑल इंडिया स्ट्राइक हुई। स्ट्राइक क्यों हुई? जैसे ही स्ट्राइक हुई उसी दिन डेथ हो गई तिलक की, जो हमारे बाल गंगाधर तिलक साहब हैं उनकी भी डेथ 1 अगस्त 1920 का ही हो गई स्ट्राइक के साथ। This is to injustice to Punjab Khilafat and Swaraj. ये क्यों करा गया था नॉन कॉपरेशन मूवमेंट शुरू? तो जो हमारे पंजाब में जो एजिटेशन हुआ था, जो जलियांवाला बाग मैसेकर हुआ था उसके खिलाफ, जो खिलाफत कमेटी हुई थी उसके खिलाफ, एंड स्वराज, स्वराज आए इसके खिलाफ। फिर ये इंपॉर्टेंट सबसे पॉइंट, ये नागपुर सेशन, ये बिगेस्ट सेशन भी बोला जाता है, इसे यहाँ लिखा भी है नागपुर सेशन। आइए, तो आइए जो नागपुर सेशन है सबसे बड़ा सेशन था, बिगेस्ट सेशन था। गांधी जी ने नए कॉन्स्टिट्यूशन बनाया था, नया कॉन्स्टिट्यूशन बनाया था आईएनसी के लिए। ये पूछा जाता है decide provincial congress mode on linguistic basis, linguistic basis पे लोगों को बांटा जाएगा, मेंबर जो प्रोविंस है वो लिंग्विस्टिक बेसिस पे बांटे जाएंगे। और मेंबरशिप की जो फीस है उसको रिड्यूस कर दिया था 25 पैसा। जो मैंने सर्कल करा इनको भूलिएगा मत, ये बहुत इंपॉर्टेंट है चारों पॉइंट जो मैंने सर्कल आउट करें। फिर ये एक सवाल ये बनता है कि आईएनसी ने नॉन कॉपरेशन जो भी मूवमेंट शुरू हुए हैं उनको कोई ना कोई अप्रूव तो करेगा, तो अप्रूव कौन करता था? आईएनसी करते थे। आईएनसी अपने अपने डिफरेंट डिफरेंट सेशंस में करते थे। तो इन सेशन का भी पूछा जाता है कि किस सेशन में अप्रूव किया है। तो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को कैलकाटा सेशन में अप्रूवल मिला था। ये देखिए कैलकाटा सेशन में अप्रूवल मिला। जो मैं सर्कल कर रहा हूं ये मत भूलिएगा प्लीज, मैं सर्कल इसीलिए कर रहा हूं। तो पूरी सोसाइटी, यहां तक कि वुमेन्स ने भी पार्टिसिपेट करा था इस मूवमेंट पे। इसमें बहुत ज्यादा रीच, बहुत दूर तक ये मूवमेंट गया था, great geographical reach. Bijolia movement पूछा जाता है, बिजोलिया मूवमेंट पूछा जाता है किससे रिलेटेड है, राजस्थान में। डिक्रीज इंपोर्टेड गुड, हमने तो पहले भी कर चुके हैं कि जो भी बाहर से सामान आ रहा था उसको कम कर दिया, डिक्रीज इंपोर्टेड गुड। तो ये कुछ कुछ मुख्य मुख्य पॉइंट है, ऐसा नहीं है खत्म हो गया, आगे भी है भाई, बहुत बड़ा है। क्या क्या हुआ? एंटी लिकर कैंपेन शुरू हो गया, कहाँ का? पंजाब, तमिलनाडु, बिहार, उड़ीसा। तो ये भी याद रखेंगे, एंटी लिकर कैंपेन कहाँ हुआ था? Hindu Muslim unity at peak, Hindu Muslim जो है वो साथ साथ आ गए। जो इशू है अनटचेबिलिटी का, जो छुआछूत का इशू है वो नेशनल लेवल पे आ चुका था। एक पॉइंट ये हो गया, ये तीन पॉइंट अच्छे हैं। एंटी लिकर कैंपेन शुरू हुआ, हिंदू मुस्लिम यूनिटी हो गई, अनटचेबिलिटी का इशू आ गया। मतलब इशू क्या आ गया कि मतलब उसकी बात होने लगी नेशनल लेवल पे। हमने एजुकेशन इंस्टीट्यूशन शुरू करा, नेशनल कॉलेज बोस साहब जो हमारे बोस हैं उन्होंने शुरू करा education institution. Participation by the peasants, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ऑलरेडी आप पढ़ेंगे, वेरी वेरी और वेरी। एक और पीजेंट्स का पार्टिसिपेट हुआ था सबसे ज्यादा। ये एकता मूवमेंट पूछा जाता है किसने शुरू करा था, तो मदरी पासा, इनका नाम याद रखिएगा। एकता मूवमेंट पूछा जाता है कि मदरी पासा ने शुरू करा था यूपी में, और बाबा रामचंद्र देव ने ईस्ट में शुरू करा था। ये मदरी पासा वाला नाम मत भूलिएगा। Jinnah, Annie Besant, Kharpade, Pal came out from INC. ये भी इंपॉर्टेंट है, किस किसने आईएनसी छोड़ दी थी। जब नॉन कॉपरेशन मूवमेंट शुरू हुआ तो बहुत लोगों को पता लगा कि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट जो है वो गांधी जी गलत कर रहे हैं, तो और लेकिन आईएनसी ने तो अप्रूव कर दिया था नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को, इसीलिए कुछ लोग आईएनसी से बाहर आ गए थे, इंडियन नेशनल कांग्रेस से बाहर आ गए थे। कौन कौन थे? जिन्ना साहब, Annie Besant, Jinnah, Annie Besant, Kharpade और Pal came out from INC. ठीक है, कौन कौन पार्टिसिपेट कम करा था, तो मिडिल क्लास ने इतना पार्टिसिपेट नहीं करा था, लॉयर्स ने इतना पार्टिसिपेट नहीं करा था, लेस पार्टिसिपेटिव। वॉलंटियर कॉप्स शुरू हुआ, voluntary corps, parallel police, Tilak fund, Assam tea strike. ये क्या क्या हुआ था इस पीरियड में मैंने बस वो लिख दिया शॉर्ट में, क्योंकि आपको आंसर टिक करना है, मेंस में नहीं लिखना है। तो ये मैं आपके उसलिए बता रहा हूँ कि नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में क्या क्या हुआ था। वॉलंटरी कॉप्स मतलब लोगों ने खुद से कॉप्स बन गए थे, पैरेलल पुलिसिंग करने लग गए थे कि हम पुलिस बनेंगे। तिलक फंड शुरू हुआ था, तिलक फंड इसमें एक ही दिन में पता नहीं कितना करोड़ रुपया आ गया था, पांच करोड़ रुपया शायद आ गया था। आसाम में टी स्ट्राइक हो गई थी। नागपुर में स्टूडेंट ने पार्टिसिपेट नहीं करा, किस किस ने पार्टिसिपेट नहीं करा? मिडिल क्लास ने पार्टिसिपेट नहीं करा, लॉयर्स ने पार्टिसिपेट नहीं करा, नागपुर के जो स्टूडेंट्स हैं उन्होंने पार्टिसिपेट नहीं करा। और किस किस ने करा था? तो वुमेन्स ने पार्टिसिपेट करा था, जो पीजेंट्स है उन्होंने पार्टिसिपेट करा था, और क्या कहते हैं जो स्टूडेंट्स हैं उन्होंने पार्टिसिपेट करा था, नागपुर के स्टूडेंट्स ने पार्टिसिपेट नहीं करा था। हिंदू मुस्लिम राइट हो गए थे। ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इसके बाद गांधी जी ने इस मूवमेंट को खत्म कर दिया था। जैसे ही हिंदू मुस्लिम राइट्स हुए, मोपला रिपेलियन हुआ, वैसे ये मूवमेंट जो है वीक पड़ गया, गांधी जी ने इस मूवमेंट को खत्म कर दिया। ये पूछा जाता है कि गांधी जी ने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को खत्म क्यों करा था, क्योंकि हिंदू मुस्लिम में दंगे हो गए थे, जिसकी वजह से जो मूवमेंट था वो वीक हो गया। हिंदू मुस्लिम राइट जो हुए थे मोपला रिबेलियन के नाम से भी जाना जाता है। तो गांधी जी बिलीव करते थे एसटीसी में, S T C, S T S, S T S, sorry, S T S, truce, वो struggle truce struggle, struggle truce struggle. ये गांधी जी चार काम करते थे। चरखा को इन्होंने पॉपुलराइज कर दिया था, हिंदू मुस्लिम यूनिटी को बनाए रखो, अनटचेबिलिटी को हटा दो और अपलिफ्टमेंट ऑफ वुमेन। तो ये आप कहीं भी लिख सकते हैं कि गांधी जी के बिलीव करते थे एस टी एस में, स्ट्रगल ट्रूस स्ट्रगल, स्ट्रगल करो शांत हो जाओ, फिर स्ट्रगल करो, और चार चीजें मानते थे जो देश में नहीं होनी चाहिए। तो ये पूरा आपका नॉन कॉपरेशन मूवमेंट आज कवर हो गया। सारे पॉइंट्स मैंने इसमें इंक्लूड करे हैं, एक एक पॉइंट जो भी पूछा जाता है जो पूछा गया है, सारे पॉइंट लिखे हुए हैं, तो आप देख सकते हैं और कमेंट सेक्शन में अपना प्रतिक्रिया दे सकते हैं। ये मेरी इंस्टाग्राम आईडी है, तो मेरे को फॉलो कर सकते हैं, Shivam underscore Tyagi underscore S T. Also follow Study Funda on Telegram and Instagram, so you can get the latest updates. और आप फॉलो नहीं करते हैं यार, लाइक तो कर ही दिया करिए, इतना तो आप कर ही सकते हैं। और जो मैंने आज बोला कि ज्योग्राफी में आपको पढ़ना है, ज्योग्राफी में क्या पढ़ना है आज आपको मानसून वाला पार्ट पढ़ना है, मानसून पढ़ना। अच्छा, बरदौली चीरा किससे रिलेटेड है? बरदौली चीरा, ये आपके मानसून आप पढ़ेंगे, जो भी बच्चा एनसीईआरटी में मानसून पढ़ेगा उसको ये वर्ड का मतलब जरूर पता होगा। बरदौली चीरा वहीं लिखा हुआ है। तो आज बताएंगे व्हाट इज बरदौली चीरा, ये किससे रिलेटेड है, क्या है ये बरदौली चीरा। ठीक है, आगे चलते हैं। Signing off today, take care, bye bye.